आज भारतिये जनसंग के संस्थाबग शामप्रसाद मुखर्जी की जयनती है शामप्रसाद का जन्म 6 जुलाई 1901 को कलकत्ता में हुआ था 1923 में सिनेट सदस्य शामप्रसाद मुखर्जी बने 1927 में बैरिस्टर बने कलकत्ता उच्चने आले में एडवोकेट के रूप में नामदर्ज करवाया 33 वर्ष के आयू में कलकत्ता विश्वध्याल के सबसे कम उम्र के कुलपती बने कलकत्ता विधान सभा के सदस्य बने शामप्रसाद मुखर्जी कॉंग्रस से मधभेद होने पर स्थिफाईन होने दिया बाद में इस वतंत्र रूप से चुनाव लड़ा और निर्वाचित हुए 1944 में हिंदू महासभा के अध्यक्ष चुने गए पंडित नहरों की सरकार में उद्योग एवं आपूर्थी मंत्री बने 21 अक्टुबर 1951 को दिल्ली में भार्थी जोनसंग की नेव रखी और अध्यक्ष बने 23 जून 1913 को रहसे मई परिस्थितियों में श्यामा प्रसाद मुखर्जे का निधन हुआ